दोस्तों, आज हम एक नया स्पोकन स्ट्रक्चर पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नंबर है 25 अगर इससे पहले की और वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और आपको राइटिंग सेक्शन में प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे कि report, article, speech, debate, poster, letters तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आपको कोई बेसिक रूल्स में प्रॉब्लम आ रही है, बिल्कुल शुरुआती लेवल की इंग्लिश में जो भी ज़रूरतें होती हैं इंग्लिश को लिखने के लिए, अपने रिटर्न को इम्प्रूव करने के लिए या स्पोकन को इम्प्रूव करने के लिए तो भी आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। टेंस में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो भी देख सकते हैं। तो आइए इस स्पोकन स्ट्रक्चर को देखते हैं और ये स्पोकन स्ट्रक्चर जो है आप अपने स्पीकिंग में यूज़ करके अपनी स्पीकिंग को और इफ़ेक्टिव बना सकते हैं और इसके अलावा वैरायटी ला सकते हैं अपनी स्पीकिंग में। तो इसलिए ये बहुत ही, ये जो स्ट्रक्चर्स हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। तो देखते हैं, पहले है जो रूल है स्ट्रक्चर का वो ये है कि भाई पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर इज़ एम आर, फिर सेट टू, फिर फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अगर पास्ट की बात होगी तो वॉज वर आएगा, फ्यूचर की बात होगी तो विल भी आएगा। अगर हम पहचान की बात करें तो भाई तैयार है प्रेजेंट में, यानी इज़ एम आर जब आएगा तब तैयार है, अगर पास्ट होगा तो तैयार था और फ्यूचर यानी विल भी होगा तो तैयार होगा। ठीक है, तो सेट टू का मतलब यहाँ पे तैयार होने से मतलब होता है। तो आइए एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। जैसे लिखा हुआ है, मेरी नई फिल्म कल रिलीज़ होने को तैयार है। मेरी नई फिल्म कल रिलीज़ होने को तैयार है। तो इसमें सब्जेक्ट क्या है? मेरी नई फिल्म। तो आप लिखेंगे माई न्यू मूवी तैयार है, है आ रहा है तो इसलिए ये प्रेजेंट है यानी इज़ एम आर में जाएगा। तो माई न्यू मूवी, और फिल्म तो एक ही है तो हम इज़ के साथ जाएंगे और लिखेंगे माई न्यू मूवी इज़. फिर रूल क्या कह रहा है? सेट टू यूज़ करने के लिए, तो आप यूज़ करेंगे सेट टू। फिर रिलीज़ फर्स्ट फॉर्म आएगा, देखो रूल के हिसाब से, तो आप लिखेंगे my new movie is set to release और कल के लिए टुमारो। अगर मान लो ये यूँ होता कि मेरी नई फिल्म कल रिलीज़ होने को तैयार थी, तो थी के लिए आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे सिर्फ वॉज लगा देना है, बाकी सब सेम हो जाएगा। मान लो होता मेरी नई फिल्म कल रिलीज़ होने को तैयार होगी, यानी फ्यूचर हो जाता, तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, विल भी लगा देना है, बाकी सब सेम रहेगा। ठीक है, दूसरा देखते हैं, दिल्ली सरकार कल से सभी स्कूलों को खोलने के लिए तैयार है। तो है आ रहा है तो इसलिए हम इज़ एम आर के साथ जाएंगे, प्रेजेंट है ये दिल्ली सरकार, तो आप लिखेंगे दिल्ली गवर्नमेंट इज़, सरकार तो एक ही है तो इज़ लिखेंगे सेट टू और इसमें वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म आता है तो खोलने की फ़र्स्ट फॉर्म ओपन और सभी स्कूलों को ऑल the schools और से के लिए फ्रॉम और कल के लिए टुमारो ठीक है? तो दिल्ली सरकार क्या है इसमें सब्जेक्ट है तो आपने लिखा दिल्ली गवर्नमेंट, फिर पीछे चले जाएँगे है के लिए इज़, फिर तैयार है के लिए सेट टू और खोलने के लिए यानी ओपन और सभी स्कूलों को ऑल the schools से के लिए फ्रॉम फिर टुमारो यानी सब्जेक्ट लिखना है और फिर पीछे से चलते हुए जाना है, ये लिखना है, फिर ये लिखना है, फिर ये लिखना है, ऐसे। अब मान लो ये होता दिल्ली सरकार कल से सभी स्कूलों को खोलने के लिए तैयार थी, ठीक है, दिल्ली सरकार कल से सभी स्कूलों को खोलने के लिए तैयार थी, तो यहाँ पे जो ये इज़ है यहाँ पे क्या आ जाता, वॉज आ जाता, बट कल से ये बीता हुआ हो जाता तो यहाँ टुमारो की जगह यस्टरडे लिखना होता। और मान लो ये फ्यूचर होता कि भाई दिल्ली सरकार कल से सभी स्कूलों को खोलने के लिए तैयार होगी, तो यहाँ पे विल भी आ जाएगा बस, बाकी सब सेम रहेगा। और ये फ्यूचर में तो खैर कल के लिए टुमारो ही आएगा, आने वाले कल के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, हम इस नौकरी से इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हैं। हम इस नौकरी से इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हैं, तो हम इसमें सब्जेक्ट है तो आप लिखेंगे वी और वी के साथ तो इज़ नहीं आता ना एम आता है, क्या आता है आर, तो आप लिखेंगे वी आर सेट टू, तैयार है के लिए सेट टू, और इस्तीफ़ा देना रिज़ाइन हो गया, से के लिए फ्रॉम हो गया, इस नौकरी दिस जॉब, तो we are set to resign from this job. मान लो ये होता हम इस नौकरी से इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार थे, तो थे के लिए यहाँ पे पास्ट हो गया तो क्या आएगा, वी के साथ क्या आता है वॉज या वर, वर आता है तो आप लिखेंगे वर, बाकी सब सेम। अगर मान लो ये होता हम इस नौकरी से इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार होंगे, तो क्योंकि फ्यूचर हो गया तो यहाँ लिख देंगे विल बी, बाकी सब सेम हो जाएगा। फिर एक और देखते हैं, वे एक नया व्यवसाय या बिजनेस करने को तैयार हैं, हैं आ रहा है तो इस एम आर के साथ जाएंगे, वे क्या है सब्जेक्ट तो लिखेंगे दे, और दे के साथ तो क्या आता है आर, फिर सेट टू तैयार है के लिए, फिर व्यवसाय करना या शुरू करना तो स्टार्ट, और नया एक नया व्यवसाय यानी ए न्यू बिजनेस, तो हम यहाँ पे स्टार्ट की जगह डू भी लिख सकते हैं और स्टार्ट भी लिख सकते हैं। तो उम्मीद है ये लेसन आपको समझ में आया होगा, ये स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। Okay friends, bye.